अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं हैदराबादी स्पेशल palak gosh की रेसिपी, जो बहुत ही आसान और झटपट तरीके से बनाना बताएंगे फ्रेंड्स मैं आपको, और बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ले लिए है 20 से 25 मैंने palak के बंच ले लिए थे, जिसको मैंने देखिए इस तरीके से बारीक कट कर लिया है और इसको अच्छे से धोकर एक बॉल में डाल लिया है। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है दूसरे बॉल में, यहाँ पर मैंने दो बड़े methi के बंच लेकर मैंने इसको भी तोड़कर कट कर लिया है और इसको भी अच्छे से धो लिया है। अब इसको भी हम रख देंगे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर मैंने आधा किलो बीफ का गोश्त लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है फ्रेंड्स। आप चाहे तो इसको मटन में ही बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको पकाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको पकाने के लिए मैंने गैस पर कुकर रख लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे 4 से 5 बड़े चम्मच तेल डाल लेंगे। तो भाजी में थोड़ा सा तेल ज़्यादा हो तो भाजी अच्छी मज़े की लगती है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पर डाल लेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली थी मैंने, जिसको बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है इस तरह से। तो ये प्याज डाल लेंगे। अब हम क्या करेंगे, प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे, यानी कि हल्की हल्की सी गोल्डन ब्राउन होनी चाहिए, सिर्फ हल्की। जब गोल्डन ब्राउन शुरू हो जाएगी ना तब तक ही हमने इसको फ्राई करना है यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्की सी ये गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गई है प्याज। तब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ adrak Lassen का पेस्ट। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर adrak Lassen का कच्चापन जाने तक हम इसको पका लेंगे। तो हाई फ्लेम पर यहाँ पर हमने इसको पका लेना है फ्रेंड्स। adrak Lassen का कच्चापन चला गया है तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे। फ्लेम लो करने के बाद देखिए इसमें डाल लेंगे हम आधी छोटी चम्मच haldi पाउडर डाल लेंगे, एक चम्मच यहाँ पर डाल लेंगे Lal mirch पाउडर। तो मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए फ्रेंड्स। अब इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल लेंगे, तो नमक भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। बस देखिए फ्रेंड्स, इसमें सिर्फ इतने ही मसाले जाएंगे तो भाजी हमारी बहुत ही मज़े की बनती है ये कम मसालों में ही। तो देखिए यहाँ पर मिर्ची नमक अच्छे से डालने के बाद अच्छे से यहाँ पर इसको मसालों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, अब जो हमने गोश्त ले लिया था वो सारा गोश्त हमने इसमें डाल लेना है। तो देखिए गोश्त डालने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। अब हाई फ्लेम पर हमने इसको गोश्त को 5 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। तो फ्लाई फ्लेम को हाई कर लेंगे और यहाँ पर हम तकरीबन गोश्त को बीच में मिक्स करते हुए 5 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर गोश्त अच्छे से भुन गया है, 5 मिनट हो गए हैं, मैंने गोश्त को अच्छे से भून लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए जब गोश्त अच्छे से यहाँ पर भुन जाएगा ना तब हम इसमें हमने जो भाजी ले ली है ना palak की, तो वो भाजी हम इसमें डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये भाजी जल्दी से पक जाए झटपट तरीके से, तो मैं इसको कुकर में बना रही हूँ। अगर आप इसको भगोने में बना रहे हैं ना तो पहले गोश्त को अच्छे से गला लीजिए, फिर बाद में palak की भाजी और methi की भाजी आप इसमें डाल सकते हैं गोश्त अच्छे से गलने के बाद। तो देखिए यहाँ पर मैंने methi की भाजी भी इसमें डाल ली है। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये कुकर में देखिए काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो अभी ये मिक्स नहीं होगा। तो मैं इसको क्या करूँगी, ऐसे ही 3 से 4 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर छोड़ दूँगी यहाँ पर। उसके बाद ये palak की भाजी में पानी बहुत ज़्यादा छूटता है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको इसी तरीके से इसी तरीके से 5 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर देखिए पानी काफ़ी अच्छे से छूट गया है भाजी में। तो देखिए अब हमें मिक्स करने में आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पर इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद क्या करना है, इसमें पानी तो काफ़ी ज़्यादा छूटता है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, सिर्फ थोड़ा ही इसमें पानी डालूँगी फ्रेंड्स। तकरीबन मैं इसमें डाल लूँगी तीन से चार बड़े चम्मच पानी इसमें डालूँगी मैं। आप देख सकते हैं मैं, मैंने इसमें कितना थोड़ा पानी डाला है। तो इससे क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर गोश्त भी अच्छे से गल जाएगा और भाजी भी अच्छे से पक जाएगी। तो इसका ढक्कन को लगा लूँगी मैं यहाँ पर और यहाँ पर इसको हाई फ्लेम पर मैं आठ से दस सीटी आने तक पका लूँगी ताकि हमारा गोश्त जो है ना वो अच्छे से गल जाएगा इसी में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आठ से दस सीटी लगा ली थी हाई फ्लेम पर। तो यहाँ पर आ, अब इसको हम चेक कर लेंगे। यहाँ पर देखिए तो ढक्कन को निकाल लेंगे और यहाँ पर इसको चेक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसका जो पानी था ना काफ़ी हद तक अच्छे से सूख चुका है पानी, लेकिन इसमें अभी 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 भी थोड़ा सा पानी बाकी है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, मैं यहाँ पर फ्रेंड्स इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप चाहे तो इसी में भी पूरी भाजी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको अच्छे से नज़र आए वीडियो में, इसके लिए देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अब फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तो देखिए पानी भी, पानी अभी भी इसमें है भाजी में। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम पानी को सुखा लेंगे, मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पर सुखा लेंगे फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको गोश्त भी चेक कराऊंगी, गोश्त बहुत अच्छे से गल गया है। तो देखिए ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है अभी तो, लेकिन ये बहुत अच्छे से गल गया है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, इसको इसमें डाल लेंगे। यहाँ पर हम यहाँ पर ले लिया है मैंने एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ hara dhania ले लिया है और इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर चार हरी मिर्ची डाल लेंगे। हरी मिर्ची डालना ऑप्शनल है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको ढककर हम जो पानी बचा हुआ है ना भाजी में का, वो सूखने तक हम इसको पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, तकरीबन इसको पाँच मिनट लग जाएंगे पानी सूखने के लिए, तो ढककर इसको पका लूँगी मैं यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, ये भाजी ना बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही आसान और झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। सिर्फ आप सारी चीज़ें कुकर में मिलाइए और ये भाजी बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट मैंने इसको पका लिया था हाई फ्लेम पर। भाजी में का काफ़ी काफ़ी हद तक पानी सूख चुका है। यहाँ पर एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं तेल भी अच्छे से आ गया है ऊपर से। अब इसको हम क्या करेंगे, फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे। फ्लेम लो करने के बाद इसको मैं तकरीबन दो मिनट के लिए दम पर हो, दम होने के लिए छोड़ दूंगी ढककर। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं ढक दूंगी और दो मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम पर दम होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं, हमारी भाजी बहुत अच्छे से दम हो गई है, तेल भी अच्छे से आ गया है ऊपर से। तो देखिए मैं आपको करीब से दिखाऊंगी। फ्लेम को अब इस समय यहाँ पर बंद कर लेंगे। तो हमारी बहुत ही मज़ेदार भाजी बनकर रेडी है फ्रेंड्स। तो देखिए अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसको रोटी पराठे के साथ, चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर से बनाइए इस तरह से फ्रेंड्स। आप और मुझे कमेंट्स बताइए आपको रेसिपी कैसी लगती है। तो फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी मुझे ज़रूर कमेंट्स कर कर बताइए। तो मेरे घर पर तो लंच पर ये palak की भाजी बनी है फ्रेंड्स, आपके यहाँ पर क्या बना है तो कमेंट्स कर कर बताइए। तो बहुत ही मज़ेदार हमारे यहाँ पर भाजी बनकर रेडी है फ्रेंड्स। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।